हेलो फ्रेंड्स, मैं आरती यादव और आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel mommy baby care में। आज की वीडियो में लेकर आई हूं pregnancy के दौरान प्रेग्नेंट महिला को अपनी नींद से कैसे पता लगा सकती हैं कि उसके गर्भ में बेटा है या बेटी। माँ बनना बड़े ही सौभाग्य की बात होती है, फिर चाहे बेटा हो या बेटी, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। कुछ पेरेंट्स के मन में ये उत्सुकता रहती है कि ये जानने के लिए कि उनके घर में बिटिया आएगी या बेटा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। चलिए बात करते हैं, यदि प्रेग्नेंट महिला के pregnancy के दौरान ज़्यादा नींद आती है तो अत्यधिक संभावना रहती है कि आप एक बेटी को जन्म देने वाली हैं, माँ बनने वाली हैं, क्योंकि इस दौरान ऐसे हार्मोन रिलीज होते हैं जिससे आपको नींद ज़्यादा आती है। आपको नींद pregnancy की पहली तिमाही से आना शुरू हो जाती है। अगर pregnancy के समय आपको नींद कम आती है तो आप बेटा होने की संभावना अत्यधिक बढ़ जाती है। और बेटे होने के ये भी संकेत होता है कि आप उस टाइम बहुत एक्टिव रहती हैं, आपको हर काम करने की बहुत उत्सुकता रहती है। और आपको ये भी ध्यान देना है कि आपको pregnancy के दौरान आपको अपनी डाइट बहुत अच्छे से लेनी है, क्योंकि pregnancy के दौरान हमें अपने लिए, अपने बच्चे के लिए, दोनों के लिए ही हमें न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है। तो उस दौरान आपको अपना खान पान बहुत अच्छे से रखना है, अपना ध्यान बहुत अच्छे से रखना है। आपको pregnancy के दौरान पानी का इंटेक बढ़ाना पड़ेगा, उसके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि pregnancy के दौरान बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, तो उसे हाइड्रेट रखने के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी है। दिन भर में आपको कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना बहुत ज़रूरी है। पानी के साथ साथ आपको अपने खान पान पर भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आपको अपनी डाइट में ग्रीन वेजिटेबल का उपयोग करना है और आपको ड्राई ड्राई फ्रूट ज़्यादा लेना है और आपको फ्रूट्स भी ज़्यादा लेना है, जिसमें कैल्शियम, विटामिन ये सारी चीज़ें भरपूर मात्रा में हों और आपको ये सारी अपनी डाइट में शामिल ज़रूर करना है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें और हाँ दोस्तों, हमारे Mommy baby care चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की जानकारी समय पर मिलती रहे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और अपने बच्चों का भी।